नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर से जुड़े एक स्टॉक Yes Bank के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank के शेयर में काफ़ी न्यूज़ निकल के आ रही है और लगातार इसमें जो है एक से बढ़कर एक न्यूज़ निकलती हुई दिख रही है। और काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था मेरे यूट्यूब चैनल पे नीचे कमेंट बॉक्स में बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि सर Yes Bank का शेयर कब बढ़ेगा, कब बढ़ेगा। मैं हमेशा जो है Yes Bank को लेकर ज़्यादा एग्रेसिव रहता हूं और जब भी इस पर कोई न्यूज़ आती है तो मैं कोशिश करता हूं उस न्यूज़ को कवर करके उसका वीडियो बना के सबसे पहले अपलोड करने का। तो जी हाँ दोस्तों, Yes Bank में एक बहुत बड़ी बिग न्यूज़ निकल के आ रही है और एक गुड न्यूज़ है आपके लिए जिन्होंने भी Yes Bank में अपने पैसे को इन्वेस्ट किया है या इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं। देखिए दोस्तों, जो Yes Bank में जो सबसे बड़ी संकट थी दोस्तों, वो थी मोरेटोरियम पीरियड। Yes Bank की छोड़ दीजिए, किसी भी बैंकिंग स्टॉक के लिए जो है सबसे बड़ा जो गहरा संकट था वो है गवर्नमेंट की तरफ से लगाया गया नियम मोरेटोरियम का। ये मोरेटोरियम पीरियड दोस्तों जब मार्च के बाद जब पूरे देश में लॉकडाउन हुआ था तो उस कंडीशन में अप्लाई किया गया था। तो सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा न्यूज़ निकल के आ रहा है। तो government agree to waive interest on interest on loan up to two crore. मतलब कहने का मतलब है कि गवर्नमेंट जो है अब पूरी तरह से सर्टिफाइड हो गई है, अब वो सहमत हो गई है कि जो इस मोरेटोरियम पीरियड में जो है इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट यानी कि ब्याज के ऊपर जो ब्याज लगता है लोन के ऊपर, यदि आप बैंक से लोन लेते हैं तो उसका ब्याज लगता है और ये ब्याज आप पे नहीं कर पाते हैं तो फिर वो ब्याज जो है मूलधन में जुड़ जाता है और उस चक्रवृद्धि ब्याज बन जाता है। तो अब जो है ये अलाउ नहीं था, थोड़ा सा बढ़ा दिया गया था टाइम जिन्होंने भी बैंकिंग सेक्टर से लोन लिया था, लेकिन अब सरकार पूरी तरह से सहमत हो चुका है और इन दो इन इस फैसले से जो है गवर्नमेंट के फैसले से जो है लोगों का भी और बैंकिंग सेक्टर का भी काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर होने वाला है ब्राइट, क्योंकि उन दोनों में फ़ायदा है, बैंकिंग का भी फ़ायदा है और जो है क्लाइंट का भी फ़ायदा है। क्योंकि जिन्होंने भी अप्लाई किया था छः महीने के लिए, अब धीरे धीरे उनका पीरियड जो है पूरा हो चुका है, मोरेटोरियम पीरियड समाप्त होने वाला है और जिन्होंने भी बैंक से पैसा लिया था अब उनको जो है ब्याज देना पड़ेगा अप टू टू करोड़। यानी मतलब ये जो है बड़े उद्योगपतियों के लिए अप्लाई है, लेकिन जो छोटे लघु उद्योग हैं एम एस एम ई यानी सूक्ष्म लघु उद्योग, उनके लिए जो है थोड़ी सी राहत की बात है। तो एक बहुत अच्छी न्यूज़ है मोरेटोरियम में कि इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट का जो फार्मूला था कि यानी ब्याज नहीं देना पड़ेगा लोन का इन छः महीनों तक, तो अब जो है देना पड़ेगा और इससे जो है बैंकिंग सेक्टर पे काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है और बैंकों में एक बहुत बड़ी तेज़ी देखने को आपको मिल सकती है आने वाले टाइम में। तो देखिए, Yes Bank में तो न्यूज़ निकल रही थी, Yes Bank में डील को लेकर बीएसई ने इसके साथ जो है एक डील ज्वाइन की कि जो है जो मध्यम वर्ग के जो व्यापारी हैं उनको मदद किया जाए और एसबीआई लाइफ के साथ डील हुई, आईसीआई लोम्बार्ड के साथ डील हुई, एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस का के साथ डील हुई, मूडी ने इसका आ, आ, जो है रेटिंग अपग्रेड की, आईसीआरए ने जो है इसकी रेटिंग अपग्रेड की। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखें यदि स्टॉक इस स्टॉक के चार्ट को Yes Bank के, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आपको देखने को नहीं मिल रही है। और ये स्टॉक जो है Yes Bank का एक रेंज बाउंड में मूव करता हुआ आपको दिख रहा है तेरह रुपये से लेकर सोलह रुपये के बीच में। पिछली क्लोजिंग बुधवार को तेरह रुपये पंद्रह पैसे से ये स्टॉक क्लोज हुआ था और बृहस्पतिवार के दिन तेरह रुपये तीस पैसे से ओपन हुआ, बीस पैसे की इसने बढ़त बनाई, तेरह रुपये पचास पैसे का हाई लगाया, फिर तेरह रुपये पंद्रह पैसे लो बनाया, पिछले क्लोजिंग के बराबर इसका लो रहा और अंत में जो है दिन के अंत तक ये स्टॉक जो है बृहस्पतिवार के दिन तेरह रुपये तीस पैसे पे अपनी क्लोजिंग दी। चूँकि शुक्रवार को दो अक्टूबर था, गांधी जयंती एवं लाल बहादुर शास्त्री की जन्मतिथि थी, इसी के कारण जो है ये स्टॉक मार्केट क्लोज था, ठीक है। तो अब जो है सोमवार को जो है मंडे के दिन जो है एक बड़ा धमाका होने वाला है बैंकिंग सेक्टर में, क्योंकि निफ्टी बैंक भी लगभग तीन दशमलव सत्तर परसेंट के साथ जो है क्लोज होता हुआ दिखा बृहस्पतिवार के ट्रेडिंग सेशन में। एक बहुत बड़ी अच्छी बात है बैंकिंग स्टॉक के लिए कि जो इनका इंडेक्स है, बैंक निफ्टी का जो इंडेक्स है वो तकरीबन तीन दशमलव सत्तर परसेंट के करीब में जो है बंद होता हुआ दिखा दिखा पॉजिटिव सिग्नल के साथ। तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल है बैंकिंग सेक्टर के लिए। और इस बीच में जो कल एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये एक न्यूज़ जो है आ, सभी बैंकिंग स्टॉक के लिए एक बहुत बड़ी वरदान साबित होगी, क्योंकि जो मोरेटोरियम का पीरियड था तो इसमें लोन को जो बैंक से लोन लिया गया था तो जो जो भी लोगों ने लोन लिया था उसका इंटरेस्ट पे करने में जो है उनको काफ़ी दिक्कतें आ रही थी और सरकार ने उनको बहुत बड़ी राहत दी थी इस छः महीने के मोरेटोरियम पीरियड में। तो इसमें बैंकों का काफ़ी नुकसान हो रहा था, क्योंकि बैंकों का मेन इंटरेस्ट से पैसा जो है इनकम है जो इंटरेस्ट से आता है, सेविंग से एफडी से कम आता है, लेकिन जो लोन के ऊपर जो ब्याज मिलता है उससे जो है बैंकिंग सेक्टर को ज़्यादा फ़ायदा होता है, उससे ज़्यादा पैसा आता है। लेकिन जो भारत की वित्त मंत्री हैं श्रीमती निर्मला सीतारमन, उन्होंने जो है एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया है कि अब जो है मोरेटोरियम पीरियड धीरे धीरे समाप्त होने होने वाला है। हो मार्च के बाद अगस्त तक का पीरियड था, अब जो है इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट देना पड़ेगा, यानी कि अब जिन अब बैंकों में जो है अब ब्याज का जो पैसा है वो आएगा। तो इसके चलते जो है बैंकिंग सेक्टर में जो है काफ़ी ज़्यादा उछाल आपको देखने को मिल सकती है। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात जो इस पूरे साल में पूरा बिजनेस प्रभावित रहा लॉकडाउन की वजह से, वो है दोस्तों कोविड नाइन्टीन का प्रभाव। कोरोना वायरस के चलते पूरे देश में मार्च के बाद जो है लॉकडाउन था, लेकिन धीरे धीरे अब अनलॉक जो है स्टार्ट हो गया है और धीरे धीरे सभी राज्य जो है सिटी मॉल हो गए, सिनेमा हॉल हो गए और इसके साथ साथ स्कूल कॉलेजों को भी ओपन किया जा रहा है। तो कोविड नाइन्टीन का प्रभाव जो है धीरे धीरे अब ख़त्म हो रहा है, तो इसके चलते जो है धीरे धीरे अब लॉकडाउन ओपन हो रहा है, सभी राज्यों में धीरे धीरे जो है लॉकडाउन ओपन हो रहा है। तो उम्मीद की जाती है कि नवंबर तक जो है पूरे देश में लॉकडाउन की प्रक्रिया पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए, तो इससे ज़्यादा फ़ायदा होगा सभी के लिए, क्योंकि जब लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा तो लोगों, लोग जो है बैंकों में जाएंगे अपना पैसा जमा कराने के लिए, या जो भी उनका वित्तीय लेन देन है वो बैंकों से होता है तो वो बैंक में जाके करेंगे और अकाउंट ओपन कराएंगे, तो इससे जो है बैंकिंग सेक्टर को ज़्यादा फ़ायदा होगा। यदि आप सिक्स मंथ का चार्ट उठा के देखें बैंकिंग सेक्टर का किसी भी स्टॉक का, तो उसमें एक अस्थिरता आपको नज़र नहीं आ रही है, लगातार उसमें जो है अप डाउन की स्थिति बनी हुई है। और इसका मेन कारण था दोस्तों कोरोना वायरस, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से जो है सरकार ने मोरेटोरियम का ये नियम लाया और इस मोरेटोरियम पीरियड में सिक्स मंथ के पीरियड में ब्याज में जो है छूट दी गई, तो इससे बैंकों का काफ़ी नुकसान हुआ और जिन लोगों ने भी स्टॉक मार्केट में बैंकिंग सेक्टर में अपने पैसे को इन्वेस्ट किया था उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलने को पड़ा। लेकिन अब उनके लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, यहाँ पर सरकार की तरफ से जो ये फैसला लिया गया है ये देश हित में लिया गया है, बैंकिंग सेक्टर को ध्यान में रखते हुए, देश की अर्थव्यवस्था को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है वित्त मंत्री के द्वारा। तो ये जो न्यूज़ है दोस्तों, ये Yes Bank के स्टॉक में एक बड़ी उछाल देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। और जो आपका लेटेस्ट टारगेट है दोस्तों, नियर टारगेट है, इसका करीबी टारगेट है सत्रह रुपये का, वो बहुत जल्द ही आपको अचीव होता हुआ दिखेगा। और जैसे ही ये स्टॉक सत्रह रुपये के लेवल को क्रॉस करेगा, फिर आपको ये बीस रुपये का लेवल दिखाएगा और उसके बाद जो आपका टारगेट बन रहा है बीस रुपये चालीस रुपये, वो धीरे धीरे बढ़ेगा। लेकिन बीच में थोड़ी सी गिरावट आ सकती है, तो इससे आपको घबराना नहीं है, आपको मजबूती के साथ अपने इरादों के साथ जो है खड़े रहना है इस स्टॉक में, तभी जाकर आपको मोटा रकम बनेगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे।